UPI Payment Platform, जिसे आप अक्सर UPI ID से पैसे भीजने के लिए इस्तिमाल करते होंगे, अब वो सर्विस सिर्फ भारत तक सीमित नहीं रहेगी, बलकि अब आप एक और देश में UPI से पैसों का लेन दिन कर पाएंगे. आज UPI Singapore के Pay Now System से जुड़ गया है, Pay Now भी UPI की तरह एक Instant Payment Service है, तो अब इस Linkage का मतलब क्या होगा ये समझते हैं, जैसे आप भारत में किसी के भी Mobile Number से उन्हें UPI के जरीए पैसे भेज सकते हैं और उनसे पैसे ले भी सकते हैं, उसी तरह से आप Singapore से भी पैसे ले और दे सकते ह बिना UPI के, अगर आपको किसी और देश में पैसे भेजने हो, तो उसमें समय लगता है, बैंक्स अपनी फीस भी चार्ज करते हैं, पर अब आप एक Minute में ही पैसे भेज सकते हैं अपने बैंक्स की आप के जरीए, सिर्फ पैसे भेजना नहीं, पर आप तुरंत पैसे पैसे भेजते हैं, वो भी अब आप तुरंत UPI के जरीए भेज पाएंगे, सिर्फ उनका UPI वाला मोबाइल नंबर डाल कर, फिलाल कीवर्ड चार बैंक अकाउंट होल्डर्स ऐसे भेज सकते हैं, ये बैंक्स हैं, ICICI Bank, Indian Bank, Indian Overseas Bank और State Bank of India, एक और उधारन के दौर पर, आप तक पहुंच जाएंगे UPI के जरीए, इस पर एक दिन का लिमिट भी है, साथ हजार रुपे का, और आठ बैंक्स के होल्डर्स ये पैसे रिसीव कर सकते हैं, ये हैं, Axis Bank, DBS Bank, India, ICICI Bank, Indian Bank, Indian Overseas Bank, और State Bank of India, ये पहली बार है कि भारत के कोई payment platform, किसी और देश की service के यूपी आई के जरीए, लेंदेन फिलहाल नहीं कर सकते, यूपी आई वैसे भी भारत का सबसे बड़ा platform है, सबसे बड़ा payment platform है, और अब ये अंतर राष्ट्रे हो गया है, अब हमने कहा कि ये पैसों का लेंदेन आसान होगा, ये दर्शाने के लिए आए एक डेमो देखत सकते हैं, ये देखते हैं, आप अपने bank की app खोलेंगे, फिर आपको जाना होगा foreign outward remittances के section में, इसके बाद आप terms accept कीजिए, जिनने आपको पैसे भेजने हैं, उनका आप mobile number डालिए, प्रोसीड पर क्लिक करिए, जितने पैसे आपको भेजने हैं वो amount डालिए, रुपे और Singapore dollar की exchange rate को confirm करिए, और done दबाईए, और आपके पैसे इन चंद क्लिक में भारत से अब Singapore पहुंच जाएंगे